नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से अपने YouTube channel में। तो दोस्तों आज बात करने वाले हैं अपन हाई bp ki dwai के बारे में कि आपको हाई bp की दवाई किस तरह से बनानी है और आप किस तरह से उसका उपयोग कर सकते हैं और हाई बीपी होने के क्या क्या लक्षण हैं और क्या क्या कारण हैं। तो दोस्तों हाई बीपी लगभग 70% लोगों को इस देश में हाई बीपी की समस्या है। तो हाई बीपी के होने के बहुत से कारण हैं, जैसे कि टेंशन या फिर नींद प्रॉपर नहीं आना या फिर चिड़चिड़ापन रहना, किसी चीज़ के प्रति ज़्यादा सोचना या फिर गृह क्लेश, जैसे घर का माहौल भी कई बार ऐसा रहता है जिसके कारण बीपी हाई होने लग जाता है, गुस्सा आने लग जाता है, टेंशन होने लग जाती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा जैसे दोस्तों मिर्च मसाले का ज़्यादा सेवन करते हैं तो भी हाई बीपी की समस्या हो जाती है। बाहर का खाना ज़्यादा खाती है या फिर फास्ट फूड का ज़्यादा सेवन करते हैं तो भी हाई बीपी की समस्या हो जाती है। इसके अलावा नॉनवेज का सेवन करते हैं या फिर आप मांस मदिरा यानी कि शराब का सेवन भी करते हैं तो भी आपकी हाई बीपी की समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो ये बहुत से कारण है हाई बीपी होने के। और इसके कारण तो आपको पता ही है, जैसे जिस बंदे को हाई बीपी रहती है तो उसको पसीना ज़्यादा आता हो, गुस्सा ज़्यादा आता है, टेंशन रहती है, तनाव रहता है, नींद प्रॉपर नहीं आती है। इसके अलावा दोस्तों बेचैनी होती है, घबराहट होती है और चेस्ट पेन भी होता है। इसको हार्ट अटैक आने की ज़्यादा संभावना रहती है। जिसको हाई बीपी रहता है उसको लकवा होने की ज़्यादा संभावना होती है, यानी अधरंग लकवा पड़ जाता है या फिर ब्रेन हेमरेज भी हो सकता है। ये तो बहुत से कारण हैं और बहुत से लक्षण हैं इसके होने के। अब बात करते हैं दोस्तों इसके उपचार के बारे में कि आप हाई बीपी के अगर पेशेंट है या फिर आपका कोई जान पहचान का जो हाई बीपी से परेशान है, तरह तरह की दवाइयाँ लेके थक चुका है लेकिन उसको आराम नहीं मिल रहा है, या फिर अंग्रेजी दवाइयों से छुटकारा पाना चाहता है, तो आज जो मैं नुस्खा बता रहा हूँ उसको नोट कर लीजिए और वो आप आजमा सकते हैं। बिल्कुल साइड इफेक्ट नहीं है, एकदम नेचुरल है। तो आप नुस्खा नोट कर लीजिए। सबसे पहले आपको लेना है हरिद्रा, जिसको हल्दी भी बोलते हैं। दूसरी चीज़ लेनी है आपको अर्जुन की छाल। अब पहले जैसे जैसे मैं नाम बोल रहा हूँ वैसे वैसे इनकी मात्रा भी बता देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन नहीं रहे। तो हरिद्रा लेनी है आपको 10 ग्राम, अर्जुन की छाल लेनी है आपको 10 ग्राम, अश्वगंधा चूर्ण लेना आपको 10 ग्राम और सर्पगंधा चूर्ण लेना आपको 10 ग्राम। ये चारों चूर्ण आपको 10-10 ग्राम की मात्रा में लेनी है। इसके अलावा दोस्तों इसमें एक श्वेत प्रपटी डलेगी 5 ग्राम और मुक्ता पिष्टी डलेगी 5 ग्राम। ये दोनों 5-5 ग्राम डलेगी और जो चारों जड़ी बूटियों का पाउडर है वो 10-10 ग्राम डलेगा। इन सबको आपको कूट पीस के खरल में खरल करके अच्छे से मर्दन करके बारीक पाउडर करना है और किसी कांच के पात्र में रख लेना है। अब सुबह शाम आपको आधा आधा चम्मच की मात्रा इसको पानी के साथ में सेवन करना है। लगातार 2.5 से 3 महीने तक अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आपकी जो हाई बीपी की समस्या है या फिर जो आपकी हार्ट की समस्या है वो धीरे धीरे ठीक होने लग जाएगी और बिल्कुल नेचुरल है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और बिल्कुल आसानी से आप ये बना सकते हैं। ये जो भी मैंने दवाइयाँ इसमें जड़ी बूटियाँ बताई हैं, भस्म बताई है, वो आपको आयुर्वेद स्टोर से या फिर पंसारी के पास आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। तो आप आजमा के देखिए, बना के देखिए और इसके रिजल्ट देखिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आपको इसका रिजल्ट कैसा लगा, आपको कैसा बेनिफिट मिल रहा है और क्या क्या इसके अगर आपको साइड इफेक्ट भी देखने को मिले तो भी हमसे शेयर कीजिए। वैसे इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते, बिल्कुल नेचुरल है।
बस ये ध्यान रखना है कि जो मात्रा मैंने आपको बताई है उसी मात्रा में आपको ये दवाइयाँ लेके कूट पीस के अच्छे से छान के और इनको गुठाई करना है, ये खरल होती है उसमें गुठाई करके और ये आप बना सकते हो, इसका सेवन कर सकते हैं। तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और आयुर्वेदिक दवाई को कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, आप बेझिझक इनका उपयोग कर सकते हैं, बस इनकी मात्रा सही होनी चाहिए। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई हो तो मैं आपको दोबारा से बताऊंगा। और अगर आपको नई कोई चीज़ समझ में आ रही है या फिर कोई और सवाल आपके मन में है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका समाधान हम जल्दी लेकर आएंगे। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय आयुर्वेद, जय हिंदुस्तान।